पाकिस्तान में एजुकेशन सिस्टम के बारे में आज हम बात करेंगे और तालीमी मेर पाकिस्तान में वो क्या है किन इलाकों में बत्र दरीज बेहतर है और किन इलाकों में नहीं बेहतर है तब काती निजाम ने तालीमी मेर पर क्या असर डाला है इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे आपकी कॉल्स भी हम शामल करेंगे आप शामल होना चाहें तो हमारे लिए बहुत साध़त की बात होगी, आप तश्रीफ लाइए और अपने उजाए का जार कियें जे लिए भाई, बहुत अफसोसनाक जो चाहिए जो फिगर्स हमारे मौजज महमान ने पेश की कि इससे ये जाहर होता है कि पूरा चीजे हैं, मगर आउटपुट नहीं आरी है, कुछ उससे निकल लिए रहा है, उसकी क्या बज़ा है, इस पर बात करेंगे, एक कॉलर को शामले करते हैं, असलाम आलेकुम रहमतुलाह, आप अलेकम साम, मुश्यू भाई, आप जल्दी आ अब ही मैंने आपके जनलिस्क की बात सुनी है, मेरे क्यास में वह यहाद वाकत अपना उन्होंने संद में गुजारा है, संद से बाहर निकले ही नहीं है, और वह निकले हैं, मुखा मिला हुए तो लहार में आया हैं, लहार से बात वापस चले गाए, उन्हें तंजाब की की बात वापस चले गाए हूंगे जहाँ आप तो लुद्धार ही बात नहीं है, यहाद है पन्जाब में भी गौर्मेंट से फूल जो बाहर निकले है, पुरे पंजाब में भी जो है, वो सूरत इहाल बेटा नहीं है, नहीं है, सुरत हाँ अड़ी अच्छी है, पैस प्र सब्सक्राइब करें जो बंद करके डावी स्कूल खोल के अरब और गया उसमें जिद्ध खा लिया गया है मेरे टाज में इसके आप जोड़ करेंगे तो बाद रूजू पूरे सिंद्ध में लोग जमीन पर बैठे में च्छते में यह बंदे हैं के पंजाब में भी कोई इतनी अच्छी हालत नहीं है लेकिन यह कहा वर रह रहा है रहा हुआ कर आफ़ सुनने में जायाएगा तो भूल है तो पीने के लिए पौनी जो है वहां पे जोलों में जानुबर भी पी रहे हैं और इनसान भी पी रहे है। इससके बाद जोすकूल है उनमे गड़े गोले मुर्बे और बैंसे बंदी होही है और सुकूल बंद पर रहा है। आप बचिर वह आता है कोई नहीं है और पुड़ाता कोई नहीं है और बच्छे इदर उदर बैद बाग रहां यहां पर कि पटन्जाब नेरा परेड़ी पThe Кон한다 के बच्चे जो आप Meosका करुए प्हां टांगा सुक्त है कि आते हुए आते हेड़ेंगी के पंजाब में परके रहें य। बहुत अच्छा वद्यानि कर दियर तर्दाद्य मेंटर्साइड कि यह ड़रे OPT कर लोनねद ड़र उसमें इत्रे ही डर्द है मुझे जितना पंजाब से है। लेकर मैं यह दिखाना चाहता हूँ कि पंजाब को सिर्फ ट्रापे गंडे पे रहके आपको हर चीज अची नजर आती है। पंजाब के हलात इतने जहीं जादा बुरे हैं कि पंजाब के इस वर करता लाएंडा करते हैं Place Semdus से जद्राइडा लाँडा का मसला है, तो आगवाए होरे हैं रुप्रितबारण जा रहा हैं पदाप फैंके जाहरे हैं और जए चोर और जाखches रो रहे हैं यह हालत देखने हैं आप सामने जा असरतालों की हालत यह है कि वहां के एक बिस्तर पे तीन तीन पड़े हुए है फर्च पर पड़े पर लोग मर जाते हैं अब पूछने वाला नहीं है तो यह तो मुझाब की हालत है आज चलो मैं सारा पंजाब का छोड़ी देता हूं क्यों तो मुझाब को आपकी पल्ले पल्ले आवां के तो प्जाब लहारी नदर आता है सब तरफ नहीं हर सूबे की ओपर हर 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 सूबे पे करेंगे खाली एक जना भी नहीं करेंगे तो यह तो दड़की ने फस्ट विजन लिया है और जो बाप पे आई है वह जुगी नशीन ब करेंगे पूरा चुके आप से बात कर रहा हूं जहां पर च्छते नहीं है हुजूर दो अरब गौर्मेंट पैसे दे रही है दो अरब से जादा तुम्हा अदा की जा रही है मैं यही बात करने लगा और इजाद दे तो मैं बात करूँगा आप जबात बढ़के हुए है जनरल इस बाई आप बढ़ा गया सिरफ सिंध में फोकस करके पंजाब के फोकस करेंगे पूरा चुके आपी बात करनी होती है का हम होता है कि जाद करने है जो इसको चाहे पढ़ने दे जिसको चाहे ना पढ़ने दे वह उनकी अपनी मर्जे पड़बंग करता है सिंद्ध के वो देरे भी अपने बच्चों को बेच के बढ़ाई करवाते हैं जिसरे पंजाब में अमीर लोग जो है वो आची संद में पढ़ते हैं और गरीब कर जा जो हो कहीं पतलीम हासलकारी नहीं पाता इस तरह सिंद्ध में भी यही हालत है में मजमूरी तोपर आप से बात करना चाहता हूँ पूरे पाकस्तान में इस वकट जो तलीमी नजाम है मज़े बताएं कि गार्मिन बजचे्ट में कितना था पैसा रका है जी तलीम के लिए इस जो ढूरा है उसे आफट क्या आएगी पिर आपके सामने हुआ है वने अपके शोचे नहीं पूट की अपया है, जो समय किया हो झालीन के लिए उसी पे अवाद उचानी चाहिए इस इस पे आवाज अबबाद कर देते हैं, तो सब्सक्राज की अब देता है बात भा यह ऑ उन्होंने अब ये हालत मना रखी है अब उनकी हालत यह है वडेरों की हालत यह है कि वो जितनी भी गौवर्मेंट है उसका फॉकस आप कराची पे आ गया है और बाकी जो कराची से बार के राके हैं नहीं से आप पाक्सान में जाए तो राएमेंट तक को आपको वहां पर बेवतरीन अस्रामपाद कमार कार जाता है जहां पे बेहां अगलब आखे जो राएमेंट उर्ट कर जाया गो आँ है वहां भी आपकिशन में तरहाएं कि आपके कार्पाचि की तरफ तो बादर है लेकिन बादर पार किसे को भूशि नहीं आपके क्या होना है रपानीय चैली मैं कुछ पूरे पाकस्तान को उसी तरीके ते यर्वाल मना या कर गरीबों को खुण चूस कर पैसा वाहर जा रहा है और जो बाहर लेके जा रहे हैं वो मानते नहीं हैं वो कहते हैं जी के पैसा जो है यह सारा हमने कत्री लिया और कतर से है और कतर ने पैसा दिया था मिल लगाने के लिए तो कतर ये पैसा आपको दे नहीं सकता था कि पाकितान में बिजली भी लगा लो पाकसान में गैस भी ले आओ, क्या अब कतर से ये पैसा ले के आप पाकसान की ड्वेलमेंट के लिए नहीं लगा सकते थे अपनी मिलों के लिए तो आपने मिलियन डालर ले लिए और पाकसान की कातर कुछ ना किया तो ये चीज़े सारी है जो हमें कट्री भी ले डूबे हैं और कट्र का पैसा लेने वाले भी हमें ले डूबे हैं और ये अब हर चीज सामने आ रही है मेरे ख्याल में अगर सुप्रीम कोड ने इनसाफ किया अगर सुप्रीम कोड ने इनसाफ किया वो ना हो कि जैसे पहले सुप्रीम कोड की तारीक है जो हमें नजर आ रही है इनसाफ तो अभी भी हमें नहीं है अगर मिल गया कि इन्सान नियत जाग वे सुप्रिम कोर के अंदर तो मेरे ख्याल में इसके बाद एप साहब जो होगा वो तालीमवारों गा होगा और बाकी चोरों गा होगा और इंशाधूर आएगा पाकिस्तान जिराप अलिए और बात इसके बार ही आएगा कि ये जो है वो पूरे सिंद्ध के अंदर और कोई ये ना समझे हम खाली सिंद्ध को ही फोकस कर रहे हैं मैं बिल्गोल अपने नाज़ीन को कलियर कर दूँ हम मनजाब पे भी करेंगे पूरा डॉकुमेंटेड इसके ओपर आपके सामने चीजे लाएंगे सुबह बरुचिसाद पे भी करेंगे और एंटमली अफ़पी पे भी करेंगे वहागी सारी सुरते हल के उपर करेंगे ऐसा नहीं कि मगर चूँके वक्त बहुत कम होता है 10-15 मिनिट का बात होती है उसमें पूरे पाकिस्तान को एक ही प्रोग्राम में रख के पूरा प्रोग्राम एक्सपॉयल करने वाली बात है पर हम वो फ्रैक्टिट फीगर्स भी पेश नहीं कर सकते इसलिए हमने कोशिश की कि हम एक एक सुबह करके और तमाम चारों तरफ से इसको कवर करते हैं कि क्या मामला है आज एक ओवर्वियू दिया है कि तमाम चारों सुबह के अंदर जो है वो निजाम तालीम जो निसाब है वो ही मुक्तलिफ है किसी का किसी से मैश नहीं करता पिर सुबह के अंदर आ जाएं विदिन दे प्रॉमिन्स आप जब आ जाएंगे कि तो अंदर भी सेकंडों लियर्ज है यह जो तमाशा लगावा है यह क्यों है इसकी रूट कॉसस पर जाने की कोशिश कर रहे है कि जो हमें अभी तक समझ में आई कि जहां पर सेलरी जहां पर फीस पंदरह सौ रुपे महिना से लेके 35,000 रुपे महिना तक प्राइविट स्कूल की है और जो शक्स 10,000-15,000 रुपे कमाता है वो औसत स्कूल में पढ़ाएगा तो 5,000 रुपे महिना से कम नहीं है तो वो एक से जादा बच्चा पढ़ावी नहीं सकता यह एक बच्चे के लिए पढ़ा ही सकता यह पूरी एक माफिया सेट अप है पूरा वरनाथ जहां गौर्नमेंट 2 अरब रुपे दे रही है सिर्फ एक सूबे में टीचरों को तो क्या वो नहीं से पूछने की एहलियत नहीं रखते कुदरत नहीं रखते ताकत नहीं रखते सब रखते पूछ सकते हैं ऑपरेशन हो सकता है बागदर टीचरों को बागदरों की डिगियां चाहे को सकते हैं वो चाहते हैं कि हमारी जनाब हमारा ही बच्चा बैठे गरीब का बच्चा नहीं आजाएसे यहां हो गया जी मेर अफ लेंडन जो है वो आगया दूसरे तबखे से तो यह ना हो इनसाफ ना हो जाए कहीं हम यह हमारे बाप की जागीरे हम ही बैठेंगे तो यह जो मलुकियत है वो इसको काईब रखना चाहते हैं अब देंके थोड़े से फेक्टिन फीगर्स में वो इस्टुडेंट्स का डेटा है गौर्मेंट के पास और जिसमें एक लाख बाइस हजार छे सो उन्चास टीचर सर्फिशिस दे रहें जिनकी सेलरी अठारह हजार से लेके चालिस हजार के दरमयान है जो के प्रोटेस्ट कर रहे हैं जिनमेंसे बास को प्रेमरी की स्पैलिंग भी उननी ली सके है कि वो जो जिन जिस कैटेगरी पढ़ा रहे हैं खो भी लिखना बोलना और उसके स्पैलिंग नहीं हाती तक ये उनका मियार है जिसमें कहा ही जारह है कि इनकी भी डिग्रियां बास की जाली है और यह इस एहलियत ही भी रखते प्रादी यह पढ़ा रहा है जो कि पर्ची सिस्टम के ओपर अपाइंड वे अश्वरते कर अब प्राइविट में आ जाएं साथ तो वहा पर 32,850 प्राइविट स्कूलों का जाल है जिसमें मुक्तरिफ लियर्स हैं जहां पर 35 जैसे मैंने अ बच्चा मैट्रिक कर निकलेगा एक बहुत अच्छे स्कूल से इंग्लिश मीडियम से और गवर्मेंट के स्कूल से तो शायद वो अपनी चोट्री की अप्लिकेशन भी नहीं लिख सकता हूग अगर्से तक तो अली भाई इंग्लिश जो थी वो प्राइमी में थी ही नहीं और आप एक बड़ा फर्क देख सकते थे कि जो बच्चे प्राइविट स्कूल से निकलते थे और मैट्रिक करके और दुसरी तरफ जो निकलते है आप अन्बलीवबल ली जो है उनकी आपस में उनका एक वाज़ आप फरक नहीं है जो जैसे मैंने कहा ना जो इसकूल पहते हजार रुपे महीना ले रहा है तो आउटपुट देगा ना कुछ तो वहाँ पर यह है कि बच्चों को बाखायदा उनकी इंग्लिश को फुलूइंट करने के लिए वो कुछ अरसे के बाद पाबंदी लगा देते हैं कि आप किलास में अलावा इंग्लिश के और कोई बात करेंगे तो वो बच्चा जब सिक्स किरास तक पहुचता है वो फुलूइंट बात कर रहा होता है और वहाँ पर बच्चे को एबी सीडी की बुग दियारी हो थी कि एंग्लिश भी आज से मजमून में शामिल है तो जब जब यह दोनों मैट्रिक कर बहार आएंगे तो जब तक्सीम कर दिया गया और कभी नहीं चाहेंगे कि जो लोग लाक लाक रुपया तर फीसें दे कर जो है वो अपनी ताभी मासिल कर रहे हैं उनके बराबर आजाएं वो लोग जोने गवर्मेंट से पढ़ा हैं तो साथ में खड़ होगे पाकिस्तान का तुराना उंको परदा बेशक्ताना चाहता था लेकर आप दूसरी पास में चले गाएं मैंने मैंने बिल्कुल की बात अपने तमाम नारूब के लिए के हम एक शूपर पतारें गया हैं पार्तितान में आप अंदाजा करें ये नर्यांग को देखू हाल है कि महां पर तलीम को किस तरीके तर बिज अपने साथ को बता देता हूं कि मैंने प्राइवट स्कूल में लाहल किये तो मैंने अच्छे पैसे दिये उस वकत तीन तिन हजार रगया देता रहा उनकी तालीम के लिए तो मेरा बड़ा बांजा आया मेरे पास मुझे लगा देखें मैंने आज कितने नंबर लिया है इस नंग्लिश में तो मैंने तो बिए लेक और देखा तो जो पह रहा था नोगmostर मैंने फूर को जबाद देखा तो बाकिता धर अवा पूरा पड़ा हुआ हूआ है तो माने जब देखा थो डिशनरी में जगा हूँ और और उसके आगर आगरी मैंने घ्रा फेटा यह तैरे जो आप बाकिता इसे तो फुरा पड़ा हुआ है तो मैं लेगे गया टीचर के बाद प्रिंसिपल के बाद तो प्रिंसिपल से मैंने काई जी कि आप बचे के यह रपोर्ट आई यह मेरे पाद इसको देखें तो प्रिंसिपल दे कहता जी माशालला जी आपका बच्चा तो बहुत लाइक है माशालला इतने जी नौबड़ा दस नमबर ली है मैंने जाए अडिक्शनरी लाओ ना लाए तो मैंने जाए यह देखो इसको जड़ा कि इसके पहले तीन चयाद लाइनों में तो पाँच स्पेलिंग गलता है तो यह कैसे नमबर लेगा ना बड़ा दस मैंने जाए टीचर को बुलाओ तीचर आई तो उसमें पता नहीं था बात हो चुगी है वहाँ पर आपको जो फीज जादा देगा वो आपका बच्चा पढ़े या ना पढ़े उसको नमबर मिल जाते है वो पढ़ाई करे या नगरे उनको फीज से जड़ाद है बच्चे की पढ़ाई से कुछ ज़राद नहीं तो जहां पर पर जो तालीम है वो बिजनस पहंँआ है और अपना बिजनस देख के वो पढ़ाई करोएंगे तो फिर बच्चा क्या पढ़े जा है वो क्या तालीम का मैयार होगा ये पाकस्तान में हालत है इस वोगद तालीमी मैयार की जो मैं आपसे असल बात करना चाहता था कि वहाँ पे अब ये है कि जो चंद पैसे जिनके पास है उन्होंने सकूल प्राइबर दो जो तीन दिन चार चार खोले हुए है और वहाँ पे उस्तानी जो है वो यालाई हाफ़जा है और अगर कोई उस्तानी बात करती है कोई नहीं होता सी यू पी काप होता है उसने घावता का मेरी तरहानी बढ़ाएंगे सी यू पी सापी रहेंगा और या पो ड़सता हु रहेंगा वागत अली मेयारिया ये आप दादा का लिए वहां भादी, शुक्रिया, भूज शुक्रिया, भूज ने बहुत अम्दा बात, तो वही जो है, फ़साइ गया ते तबकाती निजान फजाये गया है, निजान जल्म जिसे हमारे अभी गैस ने कहा, एक और लो शामिल करें तक, असलाम अलेकुम रहुत अलेकुम, असलाम रह क्युकि अपका विजि है अन्हामदूलिल्ला है अपका टोपिक क्या है अचे बी टे साथ में डी टोप्रेत सह जी बिलकुल नाश्री साहब बट upset जी बिलकुल नाभी साहबений इसल residential लाजटी है तो थी कि प्रकष पर टार had to front आवार है वो हमारे है लोड शेडिंग होती है अब रहब हम खोलते हैं तो खिल कि हमारे चार्स बजे नहीं आपके लिए ठीक नहीं कुलता वर्स कुपी ज़र के बाद लाइट आती है तेसर से में हम यह पताने चलता है तो लुक्तुबी किस पहुरी है मैं अभी तख्वीर स यह नहीं मौका है कि वो अच्छा पढ़ा सके अच्छा लिखा सके क्योंकि उसकी इना तंख़ा है ना उसको जो है वो प्राइविट स्कूल में वो अफोर्ड कर सकता है यह सारे इन मामलात के ओपर हमारी गुफ्तुगों का सिलसला जारी है यह तो आपको तो आदो है कि मै अच्छा तालग भी तख्रीज सही था तो मिझे वह तख्रीफ होती है जब मैं जड़ता हूं कि मैयार जो है मसेफी की जिता जा रहा है बल्कि इसके साथ ही साथ बाद अकात बिलको परहाई नहीं होती इसकूल ही नहीं होते टीचर भी नहीं होते तंख़ाइश सब को मिलत इसकूल के ख़राद में बहुत होती है मैं आपको क्या बताओं कि किस ख़र गलतियां होती है मैं कर्म जबान की बात बता रहा हूं आपको मिशाल के तॉर्प यह आपने अभी हाल में सुनागा कि हमारे एक एसपारिंग वो है शाह सद्दाम उन्होंने इशात फर्माया कि क मैं छोर्म बॉनियात चाहिए इस अंदे बुनयात रखी जाजी पैता है या नियुद में और भी है गलतियां होती है मैं इसकी अचनदध या पथका आए कि पाकिसान में जगिज मुसारी है उसको सॉबरैनिटी करते है उन्हों के पड़्ठे अभी तक पहां पे सॉबरैनिटी करते है पहनेफंची तोय जो लगए कि इसी खाय का कौन पहा रहा है लख विटनाज उजाता हो गारा इस टाइब की गुफतगों सुनके मतलब इस टाइब की गुफतगों सुनके ना सर ना पैर जो हो जीब जीब अलफाद बोलते हैं लोग मेडिया पे आके अगर बेल्कु बड़ तक्रीफ होती है मैं आपको ब इस टाइब कर दो जाए है कि मिल्क यह वो अच्छे डगर के ओपर चले बच्ची की तारीम हो लोग जहें पड़े लिख्यों जिम्मेदार हो देखे जिम्मेदारी और तीटी वे अच्छा ही है वो तारीम के साथ ही मुंसरीक हो दी है अगर तालीम अच्छे नहीं है पर द किसी सुर्श्चा यहां की पाकिस्तान की तालीम ही अच्छे करें मैं आपको बता नहीं सब्ता है कि मुझे जम्माखबर सुनता हूं और लोगों के एंकरस को सुनता हूं जो बड़ बड़े मौला ना बन कहाते हैं एक इस्तहार है जिसके अंदर एक ऐसी चीज़ का इस्तह बड़े हेड़िक तो वो पहते हैं यह हर मर्द की दवान कि रिए नहों को यह नहींकों अचाल मिधिन के लचा है यह तनी ऐस्तलफ्य जहीं कि हलाव तो मैं नहीं सकता हूं में सुनता हूं स है तनी कि अपने को बता निसकता हूं कि अहलाग किया रहा है अंग्रेजा वलत उड़ी वलत यह चीज उसके फर्क है अरे भाई फर्क जो है यह नांज है मुटलिफ कहो कि अजय से मुटलिफ बिल्लुकुल ऐसे हैं इसे बिल्लकु ऐसे हैं मैं मापी चाहते हूं ज्यादा बखवास में आपी जाता है। माशाला जाता है। में हमेशा है, बलकि हम तो कहते हैं कि हमारी सोड़ी सी उर्दु वारी बेटर हो जाएगी। और जाले जी। मसला वजह क्या है पता है। जो जिसका मुकाम है वहां पर वो नहीं है। तो जब जब नहीं लोग बैठ जाएंगे तो वही काम करेंगे जो जितनी हों के एलियत हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। असलाम आलेकुम रह्मत ल्लाह। वालेकुम सलाम। इमरान फजल साहब नौटेंगे। बहुत फड़ाना किस्टा है पाकिसां का कि देखें तबकाती नगाम इदर भी है। यहां कभी जो सदियों से यह जो शुरू से लेबर तबका चला आ रहा है। यहां कभी चला आ रहा है। लेकिन उन्होंने नहां पर खुशाली रखी यह लेबर में भी। कि हार इंसान पर हग कुछ को मिल जाता है कांग कर दिये आगे बड़ी उनिवर्स्टीन थी और बड़े अच्छे प्राइड उप स्कूल थे यहां पर भी वहां के गौर्मन के लिगाओं के बच्चे जो तर के जाते थे वो गौर्मन के अंदर कांग करते थे उनली उनली ने इन इस प्राइड एक अर्फ्ट जाते हिस विर्सटीन थी वहोई तो प्राइड यहां पर नोर्मन के लिए यहां करने जारे पाई जो ओड़ाय तो अच्छाए भर मुशी था जाया वे तर्हान था चायवर रहे इन दोने विर्जकत बेएकर एपको ख़़ा क यह में पाकिस्तान में में जो काम नयबर सी सबसे माधिन कठ़ा हुना ता उसको तखकाती नiğजामेस्टान डिखाए। हुसमी जो तेड़ागा बड़ा ता उससे बाधिन कठा उसकता था जो जूची सबसे नीचे रचती है। इसको नीचे बर्जे का शहरी जो नहीं बना दियेंगा उंतर को उन से पैठी है वही रिटोरा मजाम का जो दे रहे थे वो लोगों को बबाद है रखते थे आज यकीन करें मैं छोटा था ये 78-79 की बात है यहां पर गिनिदायर थे उनके मरी भाई के साथ वो पड़ते थे ने वहां से मासर डिगरी का लिए तो उसने भख्काई रखी से वोगों कि अधूरी देखा ली उसने इसी के पीछे चलेगे, यही मद अब रहाम में मद रहाम कफ़ें हुजादा दो भट्व साथ के बाद अब यह निशनलाइज वासा कुछ, यह स्कूल गार मैंने अपने अपने आखों से तब्दीही देखी दिए मैं प्राइडिक स्कूल में बढ़ता था, तो इस वकद यह जितने स्कूल हो उनको गौर्मिन के स्कूल हो जाएंगी। वो पहले पहले के चंगे साल जो थे अच्छे चले और उसके बाद वही सिस्टम आ गया है जी तरहाइने मिली टीचरों को और स्कूल का जो मदान था तो मेरा मदवे ग्रैजली ग्रैजली नीचे गिर्षा गया। जो ही जारे थे एजुकेशनल वो सारे इस तरह हो गया है कि वहां पर पढ़ाई खत्री हो गया है और आप जी स्कूल जिनके लाख लाख डेड़ डेड़ लाख फीस है वो स्कूल से बच्चा पर पढ़ रहा है उसको पढ़ाई मिल दीए अब बात फिर भी आगा थी है कि जो स्कूल फार गंग करता है जिसके डेड़ दो लाख रपे फीस है आम इंसां दो कर दिन सकता उसकी देड़ेशनल पर अज़ार पर फीस है वह कहां वो बच्चों पढ़ाएगा वहां पर बच्चों पढ़ाएगा वहां से वह संदीक भो सफाय खतन हो गया निए येकिन क किताबों में ने रचान करते सहे जी तूर के सुन चुकी है। किताबों तरह की रहें इते मुढ़ना। विए भी जाना होगा एक चोटे से ब्रेक पर बेक के बाद भापस आता है इंशाला है आपकी मुझीड कॉल्स को शामिल करेंगे लेते हैं चोटा सा वक्फा झाल झाल